Hello guys, welcome to Tech Elixir. और यार आज हमारे पास है AirPods Pro 2nd generation. अरे यार मजाक कर रहा हूँ, ये एयरपॉड्स 2 है, सेकंड जनरेशन है, बट ये हाई कॉपी clone है एयरपॉड्स के। आप देख सकते हैं बिल्कुल बॉक्स वैसे की वैसे ही दिख रहा है जैसे एक ओरिजिनल बॉक्स दिखता है एयरपॉड्स प्रो का। और आज हम करने वाले हैं इसकी unboxing और इसका एक छोटा सा review, और क्या ये है worth it है, क्या किस प्राइस पर मैंने इसे परचेज़ किया, कहाँ से मुझे मिले हैं, तो ये सारी बातें करेंगे। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। गाइस सबसे पहले ये एक बॉक्स है, वैसा ही जैसे एक AirPods Pro का होता है। और सिंपल यहाँ पे देखो एक एप्पल की ब्रांडिंग भी है यहाँ पर, और यहाँ पर कुछ डिटेल्स लिखी हुई हैं, AirPods Pro 2nd generation designed by Apple in California, क्या मजाक है, and made in USA model, और सारी सीरियल नंबर और सारी डिटेल्स सब लिखी हुई हैं। काफ़ी ओरिजिनलिटी सी लगती है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कंप्लीट ऐसा लगता है बिल्कुल ओरिजिनली कॉपी किया गया है। और मैन्युफैक्चरिंग डेट भी लिखी हुई है और एम आर पी एग्जैक्ट वही लिखी हुई है जो एयरपॉड्स 2 पर लिखी हुई है अब तक सेकंड जनरेशन पर, छब्बीस हज़ार नौ सौ रुपये। और कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना, चलो इस पर तो बात ही नहीं करते फिर, चलो। और बाकी यहाँ पर लिखा हुआ AirPods Pro wireless charging case. और चलो इसको सबसे पहले unboxing करके देखते हैं, और क्या ये वैसे ही एक्सपीरियंस देता है बॉक्स का। नहीं भाई मज़ा नहीं आया, एकदम खुल गया। जैसे एक एप्पल के जो एयरपॉड्स के जो बॉक्स होते हैं वो बिल्कुल सील पैक होते हैं, बिल्कुल जैसे एक होता है ना ओपनिंग एक्सपीरियंस होता है, वो एक्सपीरियंस तो मुझे इसमें नहीं दिखा। तो उसको साइड में रखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है designed by Apple in California. भाई गजब की कॉपी कर लेते हैं लोग। अंदर देखते हैं क्या है अंदर, वही सब एक होती है booklets, Apple 1 year limited one. चलो एप्पल के पास भी चले जाएंगे, वारंटी का दिक्कत होगी तो। तो ये इन सबको करते हैं साइड में। और ये आता है हमारा मेन प्रोडक्ट, ठीक है। और ये जब मैंने लिया था तो इस पर पहले से ही थोड़े से स्क्रैचेस थे, तो भाई कौन इसको यूज़ करके ही रख रहा है, कम से कम यार प्रोडक्ट तो नकली दे रहे हो बट उसको नया तो दे दो। चलो इसको भी साइड करते हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ, यहाँ पर है हमारे पास एक केबल जो कि वैसी ही है, आप इसको यूज़ कर सकते हो टाइप सी, और ये आईफोन की जो पिन होती है वो है। तो इसको तो साइड करते हैं और बाकी कुछ नहीं है, बिल्कुल खाली है। और इसकी बात करते हैं सबसे पहले तो भाई इस तरीके का ये केस है, और भाई बहुत ज़्यादा हैवी है, ऐसा लग रहा है ईंट है पूरी, अगर फेंक के मारोगे तो बिल्कुल काम आएगा आपकी, आपकी सेल्फ प्रोटेक्शन में। और ठीक है, और साइड में यहाँ पर वही अपना थ्रेड लगाने के लिए आप टांग सकते हो। और पीछे लिखा हुआ है designed by Apple in California, assembled in USA. But इसका यार फॉन्ट थोड़ा अलग सा लग रहा है मुझे, जहाँ तक कि मैंने एयरपॉड्स पे देखा है वो फॉन्ट अलग है बिल्कुल, तो पता ही लग रहा है यार कॉपी किया हुआ है। और बाकी देखने में तो ठीक ठाक ही लग रहा है, ऐसा कोई बहुत ही ज़्यादा बर्बादी नहीं लग रही है कि ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ मैंने परचेज़ कितने का किया है। मैंने एक्चुअल में परचेज़ किया है ये टू थाउजेंड रुपीज़ के, और बाकी ये मैंने बार्गेन भी किया था बट वो कर नहीं रहा था, बट मुझे लगा कि मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा में मिल गया, बट ये है नहीं बारह सौ तेरह सौ रुपये के आसपास, क्योंकि आजकल तो छः सात सौ रुपये में ओरिजिनल कंपनी के अच्छे इससे ही बेटर मिल जाते हैं। तो ठीक है, कॉपी की है। और नीचे आपको एक देखने को मिल जाएगा ये एक पोर्ट, यहाँ पर पता नहीं क्या है ये, शायद स्पीकर है इसकी, क्या है। यहाँ से एक साउंड आती है और यहाँ पर एक माइक शायद हो सकता है, ठीक है। और तो बाकी कुछ भी नहीं है। इसको ओपन करते हैं भाई। ओपनिंग एक्सपीरियंस तो ठीक ठाक है, मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि आप लोकल चीज़ ओपन करो, बट हिंज है, एक हिंज होती है ना ओपन करने में, जब आप देखोगे ओपन करोगे तो एक हिंज होती है, ये देखो, तो एक काफ़ी अच्छा लग रहा है। और अंदर आपको डिटेलिंग भी देखने को मिलती है, मतलब अच्छी खासी बढ़िया लग रही है मुझे तो। और निकाल के देखते हैं, ओ भाई साहब क्या कॉपी किया है इन्होंने, मतलब एग्जैक्ट कॉपी कर दिया इनको बिल्कुल। यहाँ पे एक लाइट भी जलती है छोटी सी, तो एग्जैक्ट कॉपी कर दिया भाई इन्होंने तो, बिल्कुल बिल्कुल जैसे एयरपॉड्स प्रो लगते हैं वैसे ही लग रहे हैं। और दूसरा देखते हैं, दूसरा भी वैसा कि वैसा ही है। ओ भाई साहब कंप्लीट पैकेज है, कंप्लीट कॉपी किया है इन्होंने, ये देखो कंप्लीट कॉपी बहुत अच्छे से। और यहाँ पर नीचे कुछ डिटेल्स भी लिखी हुई हैं, अब पता नहीं क्यों लिखी हुई हैं और क्यों हैं, बट ठीक है ठीक है। इन दोनों को एक बार साथ में देखते हैं। देखो साथ में देखने ऐसा लग रहा है कहीं किसी ने पहले से ही इसको यूज़ करके रखे हुए थे और ये लोग पता नहीं किस तरीके से बनाते हैं, बट ये थोड़े चीप क्वालिटी के तो नहीं लग रहे मुझे, बट हाँ ठीक है, प्राइस के हिसाब से हो सकता है ठीक है भाई, नकली चमकाने हो आपको तो चमका सकते हो। अब चलो इसको कनेक्ट करके भी देख लेते हैं और कनेक्ट करके देखते हैं क्या इसका हाल होता है। तो गाइज़ मैंने इसको सर्च किया और मुझे एयरपॉड्स प्रो ही नज़र आ रहे हैं इसमें, तो ये एयरपॉड्स प्रो के नाम से मुझे दिखाई दे रहा है। तो इसको कनेक्ट करते हैं इस पर क्लिक करके, और ये पेयर का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर दिखा रहा है एयरपॉड्स प्रो कनेक्टेड है और हम अपना म्यूज़िक प्ले करके देखते हैं इसमें। और साउंड तो एवरेज ही है, मैं आपको सुनवाता हूँ। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कोई ड्रम बजा रहा है और साउंड क्वालिटी एवरेज ही है, एक जनरल जो पॉड्स होते हैं उससे भी बेकार है। तो मेरे को तो ज़्यादा मज़ा नहीं आया। दूसरे दूसरा भी देखता हूँ मैं, और ऑटोमेटिकली पता नहीं क्या हो रहा है इसमें, ये अपने आप ही बंद हो रहे हैं। शायद इसके सेंसर्स जो हैं वो काम कर रहे हैं ऑटोमेटिकली, तो पता नहीं इसके सेंसर हैं भाई किधर। सेंसर तो मैंने छुए भी नहीं है भाई, सेंसर कहाँ से इसके काम कर रहे हैं। ये सेंसर शायद इसके बहुत ज़्यादा ज़्यादा ये सेंसिटिव है भाई, एप्पल को भी फेल कर दिया सेंसिटिविटी में इन्होंने, और इतनी तगड़ी सेंसिटिविटी है कि अब दोबारा काम भी नहीं कर रहे। तो भाई एवरेज ही है और क्वालिटी भी कोई ज़्यादा ख़ास नहीं, कुछ नहीं, ऐसे ही है। तो आपको भी मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसको परचेज़ ना ही करें तो अच्छा है।
और मतलब ऐसे ही है, एवरेज ही है और कोई मज़ा नहीं आया बिल्कुल भी मेरे को। तो ठीक है, अगर आपका मन हो तो परचेज़ कर सकते हो। बाकी बेस वेस कुछ नहीं लगा, टॉप नॉच वॉप नॉच कुछ नहीं है, ना नॉइज़ कैंसलेशन है, कुछ है, अपने आप ही चल रहे हैं, अपने आप ही बंद हो रहे हैं। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और इस एयरपॉड्स को ख़रीदने की गलती मत करना, इसके clone को, original is original always. So thank you so much guys for watching the video. जय हिंद।